Hello, I am Pratyush and welcome back to our channel Student Khabri, जहां मैं बात करता हूं सिर्फ और सिर्फ आपकी यानी कि स्टूडेंट्स की। एज यू ऑल नो कि मैं एसोसिएट हुआ हूं सिर्फ और सिर्फ आपकी हेल्प करने के लिए ऑल अराउंड CUET। मतलब क्या है इसका, मेरी सारी वीडियो जितनी भी चैनल पे होंगी वो सब ऑल अराउंड होंगी CUET के ही, related to colleges, college comparison, reviews, ROI, counselling, admission, eligibility criteria, registration, मतलब 360 डिग्री पूरी मैं आपसे बात करने वाला हूँ CUET के रिलेटेड, ठीक है। तो आज का मेरा टॉपिक है DU का एक बहुत नामची कॉलेज जो कि है Miranda House college. Miranda House college किसके लिए है? ओनली फॉर फीमेल्स, ठीक है। यहाँ मेल्स का कोई लेना देना नहीं है एंड फीमेल्स का ना ये बहुत प्रोमिनेंट कॉलेज है Miranda House. इसका एवरेज पैकेज, इसका हाईएस्ट सीटीसी बहुत ज़्यादा जाता है क्योंकि Miranda House पहली चॉइस है मेजर रिक्रूटर्स के लिए। मेजर रिक्रूटर्स यानी कि डेलॉइट के बारे में बात कर लो आप, मैकेंजी के बारे में बात कर लो, गोल्डमैन के बारे में बात कर लो, इन सब जो इतनी बड़ी कंपनीज है उन सबके लिए Miranda House टॉप पे रहता है कि भाई इनके बच्चे तो उनको चाहिए चाहिए हैं। आओ थोड़ी इसके बारे में इन डिटेल पे बात कर लेते हैं। पहला मेरा सेक्शन होगा about. Miranda House offers liberal education and social science. मतलब यहाँ आपके जो कोर्सेज हैं वो किसके राउंड ऑफ है? Social science, humanities and basic sciences, ठीक है। To more than 3500 students, साढ़े तीन हजार से ज्यादा बच्चे Miranda House से पढ़ते हैं। The faculties renowned for its meritorious basis profile and versatile talent is dedicated to the cause of liberal education. यहाँ के जितने भी टीचर्स मिलेंगे ना आपको, मोस्टली सारे टीचर्स ना पीएचडी होल्डर्स होने वाले हैं या तो फिलोसफी वाले होल्डर्स होने वाले हैं। दिग्गज खिलाड़ी हैं, हद पर एक्सपीरियंस है। तो अगर आपका कट ऑफ Miranda House के मेरिट लिस्ट के राउंड ऑफ जा रहा है, पहला प्रेफरेंस चॉइस में डालना Miranda House if you are a female, ठीक है। पता ही आपको DU में सत्तर हज़ार सीटें हैं, नौ लाख बच्चों ने एग्जाम दिया है, लड़ाई झगड़ा बहुत होने वाला है कि आपको मिलेगा या नहीं मिलेगा। तो आपके स्कोर के ऊपर अगर मिल रहा हो तो Miranda House फर्स्ट राउंड पे ही ले लेना अगर आपको अलॉट हो गया तो। चलो, प्रिंसिपल कौन है Miranda House की? Miss Vijayalakshmi Nanda. And exam accepted would be CUET, DUET, ठीक है। फिलहाल मैं बात कर रहा हूं सिर्फ CUET के ऊपर। तो यूजी कोर्सेज, पीजी कोर्सेज में आपको एडमिशन मिलेगा through your CUET score card. आओ अब बात करें थोड़ा सा Miranda House के एस्टैब्लिशमेंट के बारे में। कहाँ पे कॉलेज स्थित है? DU के नॉर्थ कैंपस में। अगर आप इंस्टाग्राम पे बहुत एक्टिव हो ना, अभी बीच में एक मैगी वाली बहुत फेमस हुई थी इंस्टाग्राम पे, ठीक है। तो मैगी वाली भी नॉर्थ कैंपस के बाहर ही बैठती है, तो मैगी का दीवाने हो ना, चल जाना, खा जाना थोड़ी मैगी वहाँ पे भी। चलो भाई आते वापस, 1948 में बना था कॉलेज और नॉर्थ कैंपस ऑफ DU में स्थित है।
अब बात करते हैं highlights के ऊपर। चलो थोड़ा सा पहले आ जाओ आप। नॉर्थ कैंपस क्यों du का? अगर आपको नहीं पता du के बारे में, du में दो कैंपस होते हैं, ठीक है। एक होता है इनके पास नॉर्थ कैंपस, एक होता है इनके पास साउथ कैंपस। तो जितने भी इनके एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं वो नॉर्थ कैंपस साउथ कैंपस में होते हैं, ठीक है। तो Miranda House जो टॉप मोस्ट है वो नॉर्थ कैंपस में है। अब बात करते हैं highlights के बारे में फॉर Miranda House. एस्टैब्लिशमेंट ईयर मैंने आपसे बात कर दिया, लोकेशन मैंने आपको बता दिया, एफिलिएशन इसका du के साथ है, रिकॉग्निशन NAAC ने इनको दिया है ए प्लस ग्रेड, मतलब टॉप मोस्ट कॉलेज है भाई ये। NAAC is the National Board of Accreditation जो देता है ग्रेड्स कॉलेजेस को। पहले उनकी जांच प्रकार करेगा, जानेगा कि कॉलेज कैसा है, सब देखेगा, कितने लोग इंटर्नशिप करने गए हैं, कितनों का कहाँ Placement हुआ है, कितनों के रिसर्च पेपर पब्लिश हुए हैं, बच्चों के पास कितने पेटेंट है, टीचर्स पर कितने पेटेंट है, ये सब देखने के बाद देता है वो कॉलेज को ग्रेड। तो ए प्लस ग्रेड मिला है, मतलब कॉलेज बहुत अच्छा है। चलो now back to the ranking one. इसकी रैंकिंग है second for science by India Today and ranked three for arts by India Today. अगर साइंस का कोर्स करना है, साइंस मतलब बीएससी एमएससी वो करना हो तो वो आपके लिए Miranda House should be your first choice. Arts करना है तो भी Miranda House College आपके लिए फर्स्ट चॉइस होना चाहिए। Entrance exam DUET, average DUET and CUET, ठीक है, इनके थ्रू आपको मिलेगा एडमिशन। एवरेज बात करते हैं हाईएस्ट पैकेज की, तो एवरेज पैकेज गया था इनका 2021 में सात लाख का, ठीक है, एंड हाईएस्ट कितना गया था अट्ठारह लाख का पैकेज। आगे हम फीस के बारे में बात करेंगे तब मैं बताऊंगा आपको आरओआई स्कॉलरशिप कैसा होगा, ठीक है। टॉप रिक्रूटर्स भाई गूगल भी आती है यहाँ पे, तो गूगल में चाहिए ना जॉब, पकड़ लो Miranda House, और ऐसा को मिलेगा भी नहीं, आपके अच्छे स्कोर होंगे सीयूईटी में, टॉप क्रीमी लेयर में आप आ रहे होगे ना तब मिलेगा Miranda House, एंड आपको फीमेल होना चाहिए। मोड ऑफ एप्लीकेशन ऑनलाइन, ठीक है। चलो अब बात करते हैं रैंकिंग की। निर्फ रैंकिंग, मैंने एक वीडियो बनाई है इससे पहले जब मैंने आपको बताया था टॉप टेन बीकॉम कॉलेजेस जो ले रहे हैं एडमिशन थ्रू सीयूईटी, वहां मैंने कहा था कि जो मैंने बनाई है पूरी लिस्ट वो बनाई हमारी निर्फ रैंकिंग के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ भी बात करें निर्फ रैंकिंग की ही। निर्फ रैंकिंग दो सौ इक्कीस ने, दो सौ इक्कीस साल ने इनको दिया है फर्स्ट रैंक भाई पूरे इंडिया में, पहली रैंक मिलना बहुत बड़ी बात है। Best college in India, first rank given by NIRF दो हज़ार इक्कीस आज the best college in India. तो Miranda House दमदार कॉलेज है। चलो अब बात करें थोड़ी सी यहाँ की को करिकुलर एक्टिविटीज। इंपॉर्टेंट तो होगी यार, एडमिशन मिल गया, अब जा रहे हो वहां पे तीन साल बताओगे अपने बैचलर्स के यूजी कोर्सेज में, तो मजा आएगा या नहीं आएगा, क्या क्या फैसिलिटीज हैं, क्या क्या एक्टिविटीज वहां पे हो रही है फॉर को करिकुलर, आओ उनकी बात करते हैं। तो को करिकुलर एक्टिविटीज में यहाँ पे आपका एनएसएस का भी क्लब है, एनसीसी भी है, स्पोर्ट्स एंड गेम्स पे ये बहुत फोकस करते हैं। एनएसएस पता है ना, नेशनल सर्विस स्कीम।
एनजीओ टाइप होता है जो लगा लोगों की हेल्प करते हैं, ठीक है। सरकारी है एनएसएस भैया, बहुत नाम से चलता है। एनएसएस के क्लब्स होते हैं, आपको बुलाया जाता है, कैंपस होता है एनएसएस के, वहां जाते हैं सब लोग, तो मजा बहुत है। एनसीसी पता ही होगा भाई, एनसीसी को सर्टिफिकेट्स मिलते हैं आपको, A grade, B grade, C grade, वो काम आता है आपका आगे, क्योंकि इनका भी होता है कुछ कोटा। अगर आप एनडीए या किसी और में जा रहे हो, वहाँ कोटा मिलता है आपको एनसीसी वालों को। तो सिक्स टॉपिक जो हम बात करने वाले हैं यहाँ का admission criteria and process, admission कैसे मिलेगा इस कॉलेज में। चलो, common seat allocation system CSAS, याद रखना Miranda House में आपको सीधा डायरेक्ट एडमिशन नहीं मिलने वाला, आपको डीयू के काउंसलिंग करवानी पड़ेगी, जो सीएसएएस है उसके थ्रू ही आपको Miranda House मिलेगा अगर आप इनकी मेरिट लिस्ट में आ रहे हो तो, ठीक है। सेंट्रलाइज एडमिशन पोर्टल है सीएसएएस का, जहां आपको फीस पे करनी है जो नॉन रिफंडेबल होगी। And ECA and sports quota will have to pay an additional fees, ठीक है। अगर स्पोर्ट्स कोटा से हो या ईसीए कोटा से हो तो आपको फीस थोड़ी सी एडिशनल भी लगने वाली है। चलो नाउ फेज टू, अब फेज टू और फेज वन क्या होता है? फेज वन होता है जब आप एप्लीकेशन फॉर्म दे देते हो, ठीक है। फेज टू क्या होता है? जब वो मेरिट लिस्ट निकालते हैं एंड उसको सेकंड राउंड का प्रोसेस शुरू कर देते हैं, उसको हम कहते हैं फेज टू। तो second phase will start after the CUET examination result आ जाएगा, ठीक है भाई। और सीयूईटी रिजल्ट डिक्लेरेशन के बाद eligible candidates will have to select the course and fill the preference of desired college on the centralised CAS portal. Registration कर लिया, काउंसलिंग में आ गए, आपको चॉइस फिलिंग करनी है कौन से कॉलेज आपको चाहिए है, अगर आपको डीयू में पढ़ाई करनी है तो वो भी शुरू हो चुका है, उसे हम कहते हैं फेज टू। फेज थ्री क्या होगा? Seat allocation and final admission. तो काउंसलिंग को सीएसएएस को इनने बांट दिया है तीन फेजेस में, phase one, phase two, phase three. Phase three, phase one है आपका रजिस्ट्रेशन करना, फेज टू है आपका चॉइस फिलिंग करोगे, प्रेफरेंस भरोगे अपनी कि आपको कौन से कॉलेज में चाहिए एडमिशन। फेज थ्री है कि आपको उस कॉलेज में आपकी प्रेफरेंस अकॉर्डिंगली एडमिशन मिल गया एंड आप वहां की फीस भरोगे और पढ़ाई करना शुरू कर दोगे। चलो, इसके ऊपर मैंने पूरी वीडियो बनाई हुई है जहां मैंने काउंसलिंग के बारे में इन डिटेल बात करी थी, क्या कोटा है, क्या फीस है। जाओ चैनल को स्क्रॉल कर लो, you find my video there and देख लो उसको। चलो, सेवन टॉपिक है हमारा application process. Application process CSAS portal के थ्रू ही होने वाला है, डीयू की ऑफिशियल वेबसाइट होगी, रेलेवेंट पोर्टल आपको यूज करना है। एप्लीकेशन कैसे भरनी है, रजिस्ट्रेशन की, सीएसएएस की रजिस्ट्रेशन की मैंने इन डिटेल पूरी वीडियो बनाई है, फ्रॉम द स्टार्टिंग रजिस्ट्रेशन करने के till the payment of the fees. जाओ और देख लो, वो आके बहुत हेल्प कर देगी। चलो, पेमेंट ऑफ एप्लीकेशंस ढाई सौ रुपये लग रही है बीए के लिए, ठीक है, साढ़े सात सौ लग रही है मास्टरी कोर्सेज के लिए, ठीक है। चलो, डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड होंगे आपके, ये कुछ डॉक्यूमेंट्स है लाइक ट्वेल्थ मार्कशीट, टेंथ की मार्कशीट, पासपोर्ट फोटोग्राफ, आपका आधार कार्ड, ये डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड होंगे आपके जब आप C S A S portal पे रजिस्टर कर रहे हो तो। चलो नाउ कोर्सेज कितने हैं Miranda House में एंड वहां की क्या फीस है। चलो बैचलर कोर्सेज में इनके यहाँ बीएससी के अंदर है सात कोर्स और बीए के अंदर है 49 कोर्स। मैं आपसे कहा था ना साइंस में इंडिया टुडे को, इंडिया टुडे ने इसको दिया है second rank all over India में एंड थर्ड रैंक दिया है आर्ट्स के कोर्सेज में। तो आर्ट्स में इनके पास है 49 कोर्स, साइंस में इनके पास सात कोर्स। ट्यूशन फीस इनकी पड़ती है पूरे तीन साल की चालीस हजार से लेकर सत्तर हजार के बीच में for BSc courses and for BA की पड़ती है 42,000 से 51,000 के बीच में for combine of three years. Fees बहुत कम है अगर कंपेयर करें इंजीनियरिंग की फीस के साथ। Eligibility सीयूटी में अच्छे स्कोर कार्ड एंड ट्वेल्थ में 40% और उसके लिए बीए के लिए 40% और 45, ठीक है। अब बात करते हैं मास्टरी कोर्सेज की या कह लो आप बीएड कोर्सेज की या सर्टिफिकेशन कोर्सेज की। इनकी कुछ इस तरीके से फीस है, पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट खींच लीजिए तो आपको आइडिया हो जाएगा इसकी फीस के बारे में। एंड ये इनका कट ऑफ। मास्टरी कोर्स में आपका एडमिशन मिलेगा डीयूईटी के थ्रू या कह लो सीयूईटी पीजी का जो एडमिशन हुआ है, आपका जो रिजल्ट आया है उसके थ्रू आपको मिलेगा एडमिशन। एंड बीएड का जो कोर्स है वो सीयूईटी के थ्रू मिलने वाला है। एंड हाँ एक और चीज भाई, सर्टिफिकेशन कोर्स है आपको सीधा मिल सकते हैं वहां पर, ठीक है। वहां पे आपको सीयूटी डीयूटी एग्जाम नहीं देना पड़ेगा, कुछ कट ऑफ निकलेगा, आपको ट्वेल्थ के इतने परसेंट चाहिए उनको, उसके बाद आप सर्टिफिकेशन कोर्स कर सकते हो जो दो महीने से एक साल तक का होता है। स्ट्रीम्स बता दी मैंने आपको, आर्ट्स है इनके यहाँ, ह्यूमैनिटी और सोशल साइंस है, आईटी एंड सॉफ्टवेयर है, साइंस है, टीचिंग एंड एजुकेशन है। बट इनका साइंस और आर्ट्स ये दोनों, ये तो बहुत फेमस है। अगर आपको आर्ट्स या साइंस में कोई डिग्री लेनी है तो Miranda House should be your first choice. ये है कुछ फीस स्ट्रक्चर, इंडिविजुअली बात करी हमने for BA, MA, BSc honours, BEd, MSc और बीएससी की, ठीक है। जो मैंने आपको पहले बताया टोटल फीस, यहाँ मैं उसको डिवाइड कर दिया हर एक साल की फीस के ऊपर कि फर्स्ट ईयर क्या फीस होगी, ठीक है, कुछ इस प्रकार है। क्राइटेरिया eligibility का क्या है उनका, सब में सीयूटी जोड़ लेना भाई, CUET for bachelors course and CUET PG का course for the mastery course. Placements के बारे में बात की जाए भाई कि Miranda House में क्या पैकेज आता है, कैसा प्लेसमेंट है, आ जाओ। तो नंबर ऑफ जॉब अपॉर्चुनिटीज 113 2019 से 20 दिया गया था, बीस इक्कीस में 45 प्लस ऑफर्स हुए थे क्योंकि इसमें कोरोना पीरियड आ गया था। हाईएस्ट पैकेज 2021 की हम बात करें 2021 में तो 20 लाख गया था अराउंड, एवरेज गया था इनका साढ़े सात लाख का, एंड मीडियन पैकेज मान लो 7.37 LPA। एंड ये थे इनके कुछ टॉप रिक्रूटर्स, ओबरॉय ग्रुप भी आता है भाई यहाँ पर। अब बात करते हैं थोड़ा सा रिक्वायरमेंट्स के और रिक्रूटर्स के बारे में, सॉरी थोड़ा सा गलतियां हो गई यहाँ पे, चलता है, गलती इंसानों से होती है। टॉप रिक्रूटर्स से बात करें तो ये इनके कुछ top recruiters, PwC, Lido, OYO, Dell, Yes Bank, Google, Deloitte आती हैं बड़ी कंपनीज ही, बट वो कम बच्चों को लेके जाती हैं। ये कुछ कंपनीज हैं जो बल्क में लेके जा रही हैं बच्चों को from Miranda House. Now national flagship initiatives क्या करे Miranda House ने भाई, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के साथ है ही है, ठीक है।
अब बात करते हैं थोड़ा alumni के बारे में। ये है इनके alumni, इनमें से कितनों को जानते हो आप? फोटो देख लो, नाम बता देता हूँ। चलो, Anita Desai Padma Bhushan 2014, she is the one. Mira Nair Padma Bhushan, Urvashi Butalia Padmashri मिला इनको, Ritu Menon Padmashri, Shyamala Pappu Padmashri and Beena Agarwal Padmashri. Padmashri awardees, Padma Bhushan awardees ने Miranda House से पढ़ाई करी है। तो you can just think of the level of this college, क्या लेवल होगा इस कॉलेज का। पद्म अवार्ड एलुमनाइज, ये भी कुछ नाम है जिनको पद्मश्री अवार्ड मिला हुआ है। एंड सारी फीमेल्स आज Miranda House से फीमेल्स का ही कॉलेज है। क्लब्स एंड सोशल इवेंट, भाई क्या आपकी वहाँ पे सोशल लाइफ होने वाली है, आओ उसके बारे में बात करते हैं। इतने सारे क्लब हैं इस कॉलेज में, देख रहे हो आप। Music society, fine art society, debate, adventure, dramatic, quiz, snapshot, dance society, dance, इतनी सारी सोसाइटीज हैं जिसमें आपको इंटरेस्ट है जाओ और सोसाइटी ले लेना जाकर, ठीक है। एंड याद रखना है सोसाइटीज ना कुछ कॉमन होंगी, ठीक है, du के साथ। तो du के कुछ सेंट्रलाइज क्लब्स और सोसाइटीज भी होती हैं। क्लब्स ये रहे भाई सारे, ठीक है, हिंदी, क्विज, स्पीक मके, photography, Gandhi study circle, entrepreneurship cell, बहुत कुछ है Miranda House में। आगे बात कर लें तो भाई और देख लो आप, इंडियन डांस का अलग ही क्लब है, वेस्टर्न डांस का अलग ही क्लब है, इंडियन म्यूजिक का अलग ही क्लब है। डिबेट्स में कोई इंटरेस्ट है, डिबेट्स का भी ऑलरेडी एक क्लब, डेडिकेटेड क्लब है आपके लिए। तो Miranda House can be the best college for you if you are looking to study from your science और आर्ट्स कोर्स। फैसिलिटीज के बारे में बात की जाए फॉर Miranda House, ये कुछ इनकी फैसिलिटीज, ठीक है। हॉस्टल कॉलेज के अंदर ही है उनका, ठीक है। मेडिकल का यूनिट है, काउंसलिंग सेंटर है, psycho social counselling guidance centre भी है, career and education advancement guide, guidance भी यहाँ मिलती है। ये कुछ फैसिलिटीज जो यहाँ के बच्चों को मिलती है कॉलेज की तरफ से। थोड़ा रिव्यू के बारे में बात की जाए कि जो बच्चे वहाँ पे पढ़ रहे हैं या पढ़ चुके हैं उनके रिव्यू जानते हैं। ये रिव्यू मैंने कुछ उठाए हैं तो ईजिली आपको आइडिया मिल जाएगा भाई कि कॉलेज है कैसा। चलो, जो हर्षदा पाहवा जी है उनने दिया है इसको 4.8 आउट ऑफ 5 रेटिंग, और क्या कहा है इन्हें आइए वो जानते हैं। As learning matters, teachers are always there to help you at any time. Also, college placement cell is there to place you in a good company. It doesn't matter from which course you are, societies are always there to give you best experience and knowledge. वहाँ की पढ़ी हुई है, उन्होंने दिया है यहाँ का ये रिव्यूज कॉलेज के लिए फॉर Miranda House. टीचर्स हद पार अच्छे हैं, placements आके बहुत हेल्प करता है अगर आपको अच्छी कंपनी placement चाहिए है। सोसाइटीज बहुत सारी है टू जस्ट ग्रूम यू, क्योंकि ग्रूमिंग ज़्यादा इंपॉर्टेंट होती है as compare to your academics. चलो एक और रिव्यू पढ़ते हैं ईशा खिमानी जी का। Our college has an amazing infrastructure, excellent placements and great faculty members. The placement cell of our college is amazing. हाँ भाई पता है हमें भी आपके placement बहुत अच्छे हैं कि Miranda House top most college होगा यार, तो placement क्यों नहीं अच्छे होंगे, हर कंपनी का पहली चॉइस ही ये होती है। तो आगे और पढ़ लें।
Satisfied with the faculty and infrastructure and the placements are good. Okay, amazing. Placements, 50% students get placements. ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, सुनना अच्छे से, ठीक है। 50% students get placement. Maximum package was around 15 lakhs annually, ठीक है। लोएस्ट वाज 4 लाख साल का, एवरेज आता है 8 लाख के अराउंड। टॉप रिक्रूटिंग कंपनीज है कुछ फ्लिपकार्ट, एसेंचर, विप्रो, ये सब कुछ, ठीक है। प्लेसमेंट इंटर्नशिप दोनों फोकस करती है, ठीक है। चलो अमेजिंग। जो बच्चों को मिला था रोल्स वो भी लिख डिफाइन कर दिया है, front end development, back end developer, full stack developer, HR, graphic designer, इन सबके रोल्स ऑफर हुए थे बच्चों को। ये ध्यान देना, 50% बच्चों का प्लेसमेंट होता है, तो बाकी 50% क्या करते होंगे, या जाते होंगे पीजी कोर्स के लिए, या तो सरकारी जॉब है, कुछ और, कुछ का प्लेसमेंट नहीं होता होगा। तो this was all about Miranda House, उसके बारे में पूरा हमने बात करी है। क्या डिस्कस किया हम लोगों ने आज, आओ थोड़ा समराइज कर लेते हैं। कब वो स्टैब्लिश हुआ था, क्या कोर्सेज ऑफर्ड है, क्या उनकी सीट मैट्रिक्स है, क्या उसके फैसिलिटीज है, बच्चों को वहाँ पे क्या फायदा है या नहीं है, रिव्यू के वहाँ के देखे हम लोगों ने, alumni देखे वहाँ के। इन टोटल हमने पूरी बता दिया आपको कि Miranda House should be your first choice अगर आपको साइंस और आर्ट्स करना है तो। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो, लाइक कर दो, सब्सक्राइब कर लो एंड बेल आइकन क्लिक याद से कर लेना, और अच्छी लगी हो थोड़ा टाइम निकाल लो, कमेंट भी कर देना, क्योंकि मैं पढ़ता हूँ comments, it motivates me. Thank you.